मेरे को Arshad nadeem कभी भी पसंद नहीं आएगा क्योंकि वो पाकिस्तान का खिलाड़ी है।
एक पाकिस्तानी प्लेयर पर सवाल खड़ा कर रहे हैं, जलन है आपको।
मतलब पाकिस्तानी प्लेयर उन लोगों का चच्चा है क्या? यहाँ पे बैठ के Arshad nadeem, Arshad nadeem, Arshad nadeem क्यों? और Arshad nadeem ही गोल्ड मेडल जीता है, लेकिन पाकिस्तान एक मेडल क्या जीता? आप पाकिस्तान का पीआर एजेंसी बन गए कि पाकिस्तान का छवि हम इंटरनेशनल मंच पे सही करें। वाह रे वाह, हद है। यही पाकिस्तान के लोग जो है जाके यूएन में बार बार भारत को जो है ललकारते हैं और भारत को नीचे दिखाते हैं इंटरनेशनल मंच पे, उस समय क्यों नहीं बोलते हैं? लेकिन आप लोगों ने इस, इस प्रकार से पीआर एजेंसी का जिम्मा आप लोगों ने अपने सर पे उठा लिया कि ऐसा लगा कि Arshad nadeem ने जो है मंगल ग्रह से लिथियम बैटरी का भंडार ढूंढ के लेके चले आए। अपने ओलंपिक इतिहास में पहली बार पाकिस्तान गोल्ड मेडल क्या जीता, इन लोगों ने इतना गंद मचा दिया कि भारत का छह मेडल जो है उसके सामने धूमिल पड़ गया।
डोप टेस्ट की मांग कर रहे हैं, वहां पाकिस्तान सरकार Arshad nadeem के लिए दुनिया का सबसे बड़ा अवार्ड से सम्मानित करने के लिए बात कर रहे हैं, हिलाले पाकिस्तान।
अब मैं एक ही सवाल पूछना चाहता हूं कि पाकिस्तान के Arshad nadeem के मां की बात करने वाले भारत के यूट्यूबर और भारत के पत्रकार क्या कभी सैनिक के मां से बातचीत किए हैं? क्या कभी शहीद परिवार वालों से मिले हैं कि उनको किसने जख्म दिया है? अगर Arshad nadeem इतना सही है तो पाकिस्तान में फैले हुए आतंकवाद का विरोध करके एक बार दिखाएं। और अगर Arshad nadeem पाकिस्तान में फैले हुए आतंकवाद का विरोध नहीं कर रहे हैं तो भारत में बैठ के जो लोग जो Arshad nadeem का सपोर्ट कर रहे हैं, जेवलिन थ्रो खिलाड़ी का सपोर्ट कर रहे हैं और खेल भावना को खेल भावना की तरह देखने का प्रयास कर रहे हैं, अरे बॉर्डर पे भी जो है एक खेल जो है वो अपनी जान की बाजी लगा के हमारे देश के जवान खेलते हैं। मेरे को Arshad nadeem कभी भी पसंद नहीं आएगा क्योंकि वो पाकिस्तान का खिलाड़ी है।
कहा जा रहा है कि आप चीप पब्लिसिटी के लिए एज एक पाकिस्तानी प्लेयर पर सवाल खड़ा कर रहे हैं, जलन है आपको।
हाँ, मतलब पाकिस्तानी प्लेयर उन लोगों का चच्चा है क्या? क्या है पाकिस्तानी प्लेयर? और पाकिस्तानी प्लेयर पे मैं सवाल खड़ा कर रहा हूं तो चीप पब्लिसिटी, और वो लोग पाकिस्तानी प्लेयर का सपोर्ट कर रहे हैं भारत में बैठ के और बोल रहे हैं कि वाह नदीम तुमने क्या कर दिया, तुम्हारा थ्रो जो है बहुत अच्छा है, वो लोग अच्छा कर रहे हैं।
16 साल का रिकॉर्ड तोड़ा है उन्होंने।
16 साल का नहीं, वो कितना साल का भी रिकॉर्ड तोड़े, उनका डोप टेस्ट होना चाहिए पहला चीज। और जिस देश ने जख्म दिया है उसके खिलाड़ी का बैठ के हम अपने भारत में और एयर कंडीशन स्टूडियो में बैठ के प्रशंसा करेंगे। वाह रे वाह, जितना समय आप लोगों को जो है Arshad nadeem पे वीडियो बनाने में लग रहा है उतना समय में बांग्लादेश हिंसा पे वीडियो बना देते तो दो चार हिंदुओं की जान बच जाती।
हिंसा कम होता वहां पे, बांग्लादेश पे दबाव पड़ता। यहां पे बैठ के Arshad nadeem, Arshad nadeem, Arshad nadeem क्यों? और Arshad nadeem ही गोल्ड मेडल जीता है। यूक्रेन के तीन खिलाड़ी गोल्ड मेडल जीते हैं, उनका पूरा देश जो है युद्ध भूमि में बदल गया है, उनको प्रैक्टिस करने का मौका नहीं मिला, क्यों नहीं कोई प्रशंसा किया? केनिया का एक खिलाड़ी जिसके पास मोबाइल खरीदने तक पैसा नहीं था, किसी ने मोबाइल दिया और वो मोबाइल से जो है वीडियो देख के जो है ओलंपिक में क्वालिफाई किया, क्यों नहीं किसी ने प्रशंसा किया? एक महिला जो है सात महीने की प्रेग्नेंट थी और वो जो है तलवारबाजी लड़ी है, क्यों नहीं किसी ने प्रशंसा किया? Arshad nadeem, Arshad nadeem, Arshad nadeem, मतलब अपने खिलाड़ी का सपोर्ट नहीं करेंगे, जो एक्चुअल में जो सात महीना की प्रेग्नेंट लेडी थी उसका सपोर्ट नहीं करेंगे, यूक्रेन के तीन खिलाड़ी ने ऑल गोल्ड मेडल जीता उसका सपोर्ट नहीं करेंगे, लेकिन पाकिस्तान एक मेडल क्या जीता, आप पाकिस्तान का पीआर एजेंसी बन गए कि पाकिस्तान का छवि हम इंटरनेशनल मंच पे सही करें। वाह रे वाह, हद है। और उसके बाद से जो बोल रहा है उसको बोल रहा है चीप पब्लिसिटी। यही पाकिस्तान के लोग जो है जाके यूएन में बार बार भारत को जो है ललकारते हैं और भारत को नीचे दिखाते हैं इंटरनेशनल मंच पे। उस समय क्यों नहीं बोलते हैं? इंटरनेशनल मंच पे जब भी पाकिस्तान को मौका मिलता है, और एक पाकिस्तानी का प्रशंसा करने का मतलब पूरे पाकिस्तान का प्रशंसा कर रहे हैं, और इंटरनेशनल मंच पे आप पाकिस्तान की बड़ाई कर रहे हैं। बताइए, अगर पाकिस्तान के किसी व्यक्ति का या किसी खिलाड़ी का या किसी पर्टिकुलर एक्टिविटीज का अगर आप आ, प्र, आ, प्रमोशन कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, तो समझिए पूरा पाकिस्तान का सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन आप लोगों ने इस, इस प्रकार से पीआर एजेंसी का जिम्मा आप लोगों ने अपने सर पे उठा लिया कि ऐसा लगा कि Arshad nadeem ने जो है मंगल ग्रह से लिथियम बैटरी का भंडार ढूंढ के लेके चले आए और दुनिया का सबसे बड़ा समस्या का समाधान कर दिए।
पाकिस्तान
अरे आप लोग जाने अनजाने में पाकिस्तान का समर्थन कर रहे हैं, पाकिस्तान के सैनिकों का मनोबल बढ़ा रहे हैं। हिम्मत है तो भारत के सैनिकों का मनोबल बढ़ाइए, भारत के लोगों का मनोबल बढ़ाइए। मीम्स क्या वायरल हो रहा है भारत में? एक Arshad nadeem का भाला फेंकने वाला, एक नरेंद्र मोदी का, और लिखा जा रहा है कि दोनों में कौन ज्यादा फेंकता है। जरा सोचिए, भारत में बैठे लोग ऐसा कर रहे हैं। जरा सोचिए, चंद पैसों के लालच के लिए या भारत को बदनाम करने के लिए।
चंद पैसों के लिए
एक पाकिस्तान का प्लेयर जेवलिन थ्रो क्या जीता, अपने ओलंपिक इतिहास में पहली बार पाकिस्तान गोल्ड मेडल क्या जीता। इन लोगों ने इतना गंद मचा दिया कि भारत का छह मेडल जो है उसके सामने धूमिल पड़ गया। अब भारत के छह मेडल जो खिलाड़ी जीते हैं, हालांकि कुछ लोगों ने दिखाया, इसके बारे में भी दिखाया, लेकिन आप अपने देश पे फोकस कीजिए ना।
आप डोप टेस्ट की मांग कर रहे हैं, वहां पाकिस्तान सरकार Arshad nadeem के लिए दुनिया का सबसे बड़ा अवार्ड से सम्मानित करने के लिए बात कर रहे हैं, हिलाले पाकिस्तान।
तो दुनिया का सबसे बड़ा अवार्ड है ये।
वो उन लोग मानते हैं।
गजब गजब, मतलब यही तो गलत परसेप्शन सेट कर रहे हैं ना। नोबेल पुरस्कार खत्म हो गया, इंटरनेशनल पीस पुरस्कार खत्म हो गया, वो जो है दुनिया का सबसे बड़ा अवार्ड नहीं है। और जरा सोचिए भाई, एक गोल्ड मेडल पाकिस्तान में कोई ला देता है तो उसको पाकिस्तान का सर्वोच्च आतंकवादियों वाला पुरस्कार दिया जाता है।
क्या करेंगे, बत्तीस साल बाद तो गोल्ड मेडल मिला है।
अब इसीलिए बत्तीस साल बाद नहीं, कोई मेडल बत्तीस साल बाद मिला है।